Hi everyone, once again welcome back to my YouTube channel. My name is Bhavana Bisht और आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं Delhi University Bcom Program के सेमेस्टर टू के सब्जेक्ट्स। सो, मैंने आपको बताया था कि हमारे Delhi University में सेमेस्टर का जो सिस्टम है और हर सेमेस्टर में आपके सब्जेक्ट जो हैं वो चेंज होते रहते हैं। सो सेकंड सेमेस्टर में आप लोगों के बीए प्रोग्राम में जो जो सब्जेक्ट्स होने वाले हैं वो मैं आपको आज इस वीडियो में बताने वाली हूँ। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करें। सो, आपके जो मेन सब्जेक्ट होंगे BA program sorry BCom program में, so your first main subject will be business law and second main subject will be business mathematics and statistics. So these two will be your main subject or you can say core subjects also. And there will be total four subjects in your Bcom program as you have seen in your semester 1 exam. So now your third subject will be of AECC. AECC आप लोगों को इंग्लिश, हिंदी, तमिल, उर्दू यानी कि कोई भी लैंग्वेज या फिर EVS मिल सकती है। अगर आपका फर्स्ट सेमेस्टर कोई लैंग्वेज रहा था तो सेकंड सेमेस्टर में आपको EVS मिलने के चांसेस होते हैं, ठीक है। एंड फोर्थ सब्जेक्ट आपका होने वाला है इंग्लिश एंड MIL का। इसमें बेसिकली इंग्लिश और कुछ मॉडर्न इंडियन लैंग्वेजेस होती हैं, तो इसमें ये आपका लैंग्वेज सब्जेक्ट रहने वाला है। जैसे आपका फर्स्ट सेमेस्टर में भी आपने पढ़ा होगा ये वैसे ही, बट आपका जो नाम है वो चेंज हो जाता है लैंग्वेज सॉरी सब्जेक्ट्स का, ठीक है। जैसे यहाँ लिखा है कि जिन बच्चों ने 80% से अबव थे ट्वेल्थ में उनको ये वाला मिलेगा इंग्लिश लैंग्वेज थ्रू लिटरेचर, जिनके 60 टू 79% है उनको ये वाला मिलेगा। तो यहाँ से आप इसको देख सकते हो, मैं इसको स्क्रॉल कर देती हूँ। हिंदी भी है एंड पंजाबी एंड तमिल, उर्दू, ठीक है। सो, ये था आपके Bcom Program के सब्जेक्ट जो कि आपको सेकंड सेमेस्टर में मिलने वाले हैं। मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिया है कि कौन-कौन से सब्जेक्ट आप लोगों के होने वाले हैं। टोटल आपके फोर सब्जेक्ट्स रहेंगे, फोर में से टू मेन सब्जेक्ट हैं और एक आपका AECC का है और एक आपका MIL का है, ठीक है। सो, इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। प्लीज़ आप वीडियो को शेयर करें अपने फ्रेंड्स के साथ। अब हम मिलेंगे अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए। अब हम मिलेंगे अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।